आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि first impression is the last impression और कोई भी नहीं चाहता कि उसकी novel का first impression खराब हो आखिर first impression इतना important क्यों है आईए जानते हैं इस बात को हमारे आज के lesson से जो है powerful beginning Begin with the action मान लीजिए आप कोई novel पढ़ने गए है और उसकी शुरुवात एकदम exciting event या एक ऐसे scene के middle part से हो रही है जिसका result या beginning दोनों के बारे में कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता Starting ही अगर आप action से कर दें तो वो readers को वहीं बांध लेता है Example जैसे बाहुबली बाहुबली में शिवगामी अपने गोद में एक बच्चे को लेकर भागे जा रही थी उसके पीछे कुछ सैनिक थे जो उन दोनों को शायद मार देना चाते थे नदीब पार करते समय शिवगामी को ये पता चल जाता है कि वो अब खुद को ज्यादा देर तक बचा नहीं पाएगी इसलिए वो बच्चे को बचाने का फैसला करती है ये कहाने की शुरवादी इस action से हुई है ना इस action से पहले characters के बारे में कोई जानकारी दी गई कहानी लिखनी है जिसे पढ़ने के बाद लगे हां कहानी में दम है यू स्ट्रॉंग descriptive language किसी भी कहानी को बहतरीन बनाने के लिए उसकी language को reader से connect करवाना जरूरी होता है जैसे आप अपने lead characters के emotion और उनके expressions को जितना अच्छे से describe करेंगे लोग उतने अच्छे से scene को imagine कर पाएंगे जैसे अभी आपका character किस तरह बैठा हुआ है उसका body language कैसा है वो कैसे चलता है कैसे बाते करता है कैसे मुस्कुराता है उसकी अदा उसके movements कैसे है या किसी जगह को अच्छे तरह से describe कर बताना ये आप जितना clearly बताते हैं चाहे action के through या narration के through उतना लोग आपके कहानी को अच्छी तरह से visualize कर पाते हैं example आप सभी ने pocket novel की famous story काशी एक प्रेम कहानी पड़ी होगी बनारश शहर असी घार सुबकावक्त इस तरह से आपको अपनी कहानी को describe करना है जिसे readers को पढ़ते समय कब कहां कैसे क्या हो रहा है इसके बारे में पता चल सके introduce an interesting character अपनी कहानी में धासु character को introduce करें और कहानी में लगाए मनोरंजन का तरका और साथ ही लगाए villain का चोका और उसके साथ थोरे से सब characters को नमक की तरह स्वाद अनुसा डालना ना भूलियेगा examples Three idiots movie में एक character था चतुर जो टौपर तो था लेकिन बस रठना जानता था और इसी वज़े से अन जाने में ही वो भीर से अलग पहचान में आ जाता था कभी टौपर बनकर तो कभी लोगों से अलग उनके हसी का पात्र बनकर इस character ने लोगों की memory में एक अलग सी जगा बना ली है जिसे शायद कभी कोई भूल नहीं पाएगा उसी movie का एक और सब character virus है जो villain का role play करता था उस character ने पूरी movie में मिर्च मसाला मिलाने का कोई कसर नहीं छोड़ा था कभी वो हमारे तीन heroes को कोई punishment देता कभी students के लिए ऐसे rule बनाता जो students के hit में भी नहीं होता कभी वो students की नादानी को माफ करने की वज़े उन्हें college से रेस्टिकेट कर देता था कभी वो career बनाने के लिए लंबी-लंबी speech देता था और कभी youngsters के सपनों को तोड़ने का काम करता user hook कहानी की शुरवात ही अगर आप suspense या किसी hook से करते हैं तो readers में starting से ही curiosity बिल्ड हो जाता है और इस वज़े से वो अन तक आपके पूरे कहानी को पढ़ते हैं पर याद रहे hook ऐसा होना चाहिए जो आपके कहानी के main conflict से जुरा हो जैसे बाहु बली में शिवगामी और उसके पीछे गुंडो का होना और फिर शिवगामी का अपनी जान देकर उस बच्चे को बचाना और उसका भारी भरकम डायलॉग बाहु बली को जीना होगा ये कहानी के शुरुवात में बहुत बड़ा suspense और hook क्रियेट करता है कि वो बच्चा कोई आम इंसान नहीं है और इसी से कहानी का main conflict भी सामने आ जाता है इसी तरह आपको भी कहानी की शुरुवात में ही ऐसा कुछ suspense क्रियेट करना होगा जिस से लोग अपने सवालों के जवाब ढूनने के लिए आपकी कहानी को पूरा पढ़े Use a strong opening line कहानी के powerful beginning के लिए कहानी के शुरुवात में ही एक धमाकेदा डायलोग या strong narration का इस्तमाल करना चाहिए जो readers को attract करें और जो उन्हें कहानी के साथ बांध ले For example, three idiots movie को ही ले लीजिए Movie की starting ही आर मधवन के एक डायलोग से है Hello, one second please, excuse me आर मधवन flight में बैठा हुआ है और वो flight अभी उडने वाली थी लेकिन आर मधवन के डायलोग और expression और action से वो साफ परिशान दिखाई देता है और अगले ही पल उसकी हालत खराब होने की वज़े से उसे flight से उतारा गया और flight से उतरते ही audience को ये बात साफ हो गई कि आर मधवन acting कर रहा सिर्फ इसी लिए क्योंकि उसे flight से उतरना था एरपोर्ट से निकल कर उसने अपने दोस्त को call किया और दोनों किसी रैंचों से मिलने के लिए निकल पड़े कहानी का मेन मोठिफ फ्रेंशिप है जो हमें मूवी के स्टार्टिंग के दो मिनिट में ही पता चलिए